अग्ला प्राश्ट पूछेए जी परसंसंक्या 227 मान्य मंत्री जी मान्य मंत्री जी मान्य अद्रेक्ष्मोदे खंड एक जी हाँ विदानसवा चेत्र खेत्रडी के ग्राम बबबई में चरश डेरी प्लांट इस्तापी थे उक्त प्लांट में वर्स 2023 में औस्तन 5133 लिटर दूद परती दिन संक्लित किया गया मावार वीवरन परिशिष्ट अपर सलगन है खंड दो उक्त डेरी प्लांट में 25,000 लिटर दूद परती दिन संक्लन की संक्ता है जी नहीं उक डेरी प्लांट में दूद संक्लन की समता के अनुरूप दूद संक्लन के लिए नहीं आता क्योंकि बबाई नीमका थानाच चेत्र में जो BMC इस्तापित है उन BMC समीतियों पर संक्लित लगबग 8000 लिटर दूद चरश डेरी प्लांट पलसाना में सीधा संक्लन ह हो रहा है वर्तमान में 34 समीतिया एवं तीन संक्लन केंद्र क्रियासिल है एवं बंशित चेत्र में संक्लन केंद्र सिग्र इस्तापित किये जाने के प्रियास किये जा रहा है मानिय अदेख जी मैं पूरक परसन संक्या एक विदान सभा छेतर खेत्र खेत्री में इस्तापित लेरी प्लांट उसमें प्रोसेसिंग यूनिटी इस्तापित है अदेख जी मानिय मंत्री जी से पूंचना चाहता हूं उसके बावजूद भी चालू नहीं हो पाई है मंत्री मोदे जी ये पताने की करपा करें कि प्रोसेसिंग यूनिट को प्रारंब किया जाएगा अगर हाँ तो कब तक और नहीं तो क्यूं मानने अद्यक्स मोदे बबभई डेरी सैयंत्र सीकरें जुजुनू दूद उत्पादक सायकारी संग लिमिटेड पलसाना सीकर के अधिनस थे जिसमें 21 जनवरी 2022 से दूद संक्लन प्रारंब किया गया था मानने अद्यक्स मोदे बबभई डेरी प्लांट में प्लांट से जुड़ी हुई जो दूद आ रहा है उससे प्लांट नहीं चल पा रहा है प्लांट को सलाने के लिए समुचित दूद की परति दिन आवसेक्ता रहती है परति दिन 5133 लिटर दूद संक्लन होता है जबकि प्लांट की समता 25,000 लिटर है अब वर्तमान में आ रहे दूद को ठंडा करके चरश प्लांट पलसाना चित्र में बेजा जा रहा है दूद संक्लन है तो वंचित 16 ग्राम पंचयतों पर दूद समितिया खोलने के प्रियास किया जा रहा है दूद की आवक बढ़ाएंगे और दूद की आवक प्रियास मात्रा में होगी तो बबवई प्लांट में दूद की प्रोसेजिंग की कारवई की जाएगी और गठन आज तक नहीं हुआ है कब तक यह गठन हो जाएगा और समितियां खोलने का बिचार है या नहीं मानने अभी बजट दोजार 24 25 में माननिया मुख्यमंत्री जीन ने 1500 नहीं सैकरी समितिया खोलने का की घोशना किया और इसी के तहती जो बबवई चेत्र में 16 ग्राम प अगला प्रेशन है श्री महेंद्रपाल मीना अरसल संक्या 228 मानिया मंत्री जी मानिया देक्समोदे मैं आपकी मातुर मानिय सदेशी को बताना साहता हूं इस प्रश्ण का खंड एक जी हां विदान सभा सेतर जमायवगड में मुक्य नाइग मस्टेर तता अतिर्क जिला सत नयाइदिश नहीं हैं मुक्य नाइग मस्टेर नयाले जिला मुक्य नयाले जैपूर जिला परिस्तित है अतिर्क जिला सतन नयाले के लिए उस सेतर के प्रकर निर्दारित माप्द ननुसार हजार से 12 से कम है खंड दो किसी इस्तान पर नियायले की स्तापना माननी राजेस्तान उसी नियायले से प्रामर्स प्रस्ता प्राप्त होने पर निर्दारित मापदन के अनुसार उसेतर के प्रकंद लंबित होने पर तथा वित्य संसाधन की उप्रद्दा होने पर ही की जा सकती है वर्तमान में मानी राजस्तान उसी नियायले से प्राप सूचना के अनुसार जमरावगड में वरिष्ट सिविल नियायत दीश एवं अतिरिक्त मुख्य नाइक मज़्टे नियायले के स्तापना को परकरण मानी राजस्तान उस नियायले की माननी कमेटी के समक्त विचारा दिन लंबित है बविश्य में मानी राजस्तान उस नियायले से प्रामस प्रस्ताव प्राप्त होने पर निर्दारीत मापदन के अनुसार जमरावगड के सेत्र में प्रकड लंबित होने पर वित्य संसातन की उप्रुपता होने पर ये नियायले की स्तापना ही तू अलाजी सरकार द्वारा विचार किया जा सकेगा मनिय सद्ध से मनिय अद्धिस मोदे जम्मारामकर चेतर बहुत बड़ा और अती पिछड़ा आदिवासी चेतर है यहाँ पर कापी थाने हैं केवल याँ सिविल नाइले कनिष्ट खंड मजिश्टेड ही बेढ़ता है मेरी सदर पर मांग है कि यहाँ पर वरिष्ट खंड नाइले और अत्री जिला नाइले एडीजे कोट की बहुत ज़्यादा जरूत है और यह मांग बहुत कापी समय से की जा रही है साथी सिविल कोट सीनिय डिविजने एडीजे कोट कि यहाँ जरूत है तो मैं मांग के अदिश मोदे आपके मादियों से मैं मांग करना चाहता हूं कि सदन की मेरी पर रखे मांग नहीं होती इसमें प्रश्ट पूछो हाँ प बेज़न सा है तो कब तक खोलेंगे मानि मंतिय जी मानि अधिक समूदे है मानि सदेशी की मांग वाजिब है इनके यहाँ अभी एक सिविल कोट है और इनकी मांग ये है कि एक एडिस्टनल सिविल कोट और एक एडिस्टिक और सेसिने खोला जा लए परद्व जैसा मैं निर्दारीत मापधनड है उस निर्दारीत मापधनड के अनुसार प्रक्रखन विचारा दर्यन नहीं है इनके यहां इनके सेतर से सिविल केसे सिर्फ 401 और क्रिमिल केसे 102 उतकुल 503 केसे जी है और इन केसेज की निरेश जैपूर इस्टित जिला नियाले में एडिस्टन सेशन कोट में सुनवाई हो रही है फिर भी आपका जो पस्ताव है कि हमारे यहां एडिस्नल सेसेजिस खोला जावे एडिस्नल मज़ी स्टेट का कोड़ खोला जावे शूंकि मामला मानी राजितान उस नियायले की कमिटी के सामने विचारा दीन है वहां से जैसा भी पस्ताव प्राप्त होगा उस पर विचार कर आपका या कोड़ खोलने की परकिर्या को भी अपना जाएगी और घंबीरता पर इस पर विचार कर कोई नियायुचित नियने लिया जाएगा अगला प्राश्न है भेरा राम पर अपरसंट तू माने मंत्रे जी परसंट संग्या 239 माने ने द्यक्षम ओदे विभाग द्वारा किर्यानमत्री प्रधानमत्री करशी सिचा योजना जलगरन विकास घटक योजना के अंतरगत अनुधान का कोई प्रावदान नहीं है क्रशी वाग के अधिन पूरो में संचालित प्रधारमत्री क्रशी शिशा योजना जोकी वर्तमान में राष्ट करशी विकास योजना के तहत पर ड्रोप मोर ड्रोप के रूप में संचालित है कि तहत विगत तीन वर्सों में जोद्पूर जिले में कुल 15,298 आवेदन प्राथ हुए उन में से उन में से 12,077 को अनुदान मिला तदा 2724 आवेदक अनुदान से प्राथ हुए जी थोड़े आप इसे जोर से पड़ेंगे या माई का आपका नजदीक होगा दावाद आएगी जी हाँ लंबित देंदारियों का समावेश वर्स दोजार 25 की कारियोजिना में किया गया है तता उनके निस्थान हेतु क्रसियम कर्शक कल्यान मंत्राले भारत सरकार से प्राप्त हो रही सराशी के अनुरूप बजट आउंटन किया जा रहा है खंड चार जी हां वितेवर्स दोजार 25 की वार्षी कारियोजिना जारी की जा चुकी है जिसमें जोत्पुर्ण धुले को गत्व वितेवर्स में 2023 के दोरान जारी 10,885 हेक्टर की कारेयोजिना को बढ़ाते हुए वितेवर्स 2024-2025 हेतु 16,256 हेक्टर के भोतिक लक्षयों का आउंटन किया जा चुका है मानिय साथ सब्सक्राइब जो है आपके मादेम से मानिय मंतरी महादेजी सी यह जानना चाहता हूँ कि क्या सरकार उक्ती योजना के अंतरकत जो गत्वे के लंबित जो अनुदान है उनकी बकाया भुकतान किसानों को करना है का कोई समय पिरियड है या कब तक कर देंगे न छोड़े 1256 किये इसका क्या क्राइटेरिया है आप ऐसा जमीन को किस आदार पर बढ़ाते हो या किस आदार पर गटाते हैं मानिय मंतरी जी मानिये दिक्ष्मोदे जो राशी बाकी है वो एससी एस्टी की के लोगों की भी बाकी है उसको हम बहुत जल्दी भुकतान कर देगे मानिये सदसे और क्रश्णकाल में सभी सदसे अपने सीट पर बैठें जो सामाने सेड़े की बाकी है उसको लगबग हम 15 अगस तक भुकतान करेंगे परंतु यह भुकतान नहीं हो उसका कारण पूरोड़ी शरकार है क्योंकि उनके किसानों के परती हमदर्दी नहीं थी किसान विरोदी शरकार थी और इसके कारण से भुकतान नहीं किया गया था माने माने सदसецeline इहीं पूझा आ कि है क्राइटेर जाय किया है तो डिमांड क्यााधार पर इक्राइटेरा बनता है जांगता है पिछली बार कितनी आवैदन आये थे और आवेदनों को बहुत सारे अधिकारी तो बिना देखे ही उसको रिजेक्ट कर देते हैं इसमें मेरा निवेदन मानि मंत्री मौदेज जी से यह रहेगा कि आप उन अधिकारियों को यह बताईए कि भी आप इनके आवेदनों को बिना देखे ही इसे कुछ एक को reject कर देते हैं और एक जो जमीन का हेक्टर वाड़ा क्राइटेरिया है यह आप इस फर्स्ट नहीं कर पाये कि इसका कोई क्राइटेरिया तो है कि किस आदार पर आप इनको यह दुश्ट गटाते हो यह दुश्ट किस आदार पर बढ़ाते हो मन्तरी जी मैंने पहले आपको बता दिया है कि इस काड़ की डिमांड होते है उसके आदार पर अगलिवर्स में टार्गेट तक रते हैं अगला प्राश्ट नहीं प्रेशन संख्या टू थरी जीरो मन्तरी जी मुझे दर पास जवाब आगया है आपका आगया हो तो मैं दो कुछना जाता हूँ मन्तरी जी ने जवाब दिया है तीस से पचास बैट शमता का विस्तार है तो बूमियो पलब्द नहीं होने के कारण बजट अवंटर नहीं किया गया लेकिन मैं आपके मादम से मन्तरी जी को बत्राना चाहता हूँ यह पदमपूर होस्पिटल में अब भी डेट सो बाई दो सो पचीस की जगा खाली पड़ी है तो मैं आपके मादम से जाना चाहता हूँ इत्तीस बैड से पचास बैड की शमता आप कब तक बढ़ा दोगे जगा खाली पड़ी है अन्दियत एक्समोद है पदमपूर विदान सभा के अंदर आट सी एच सी हैं बारा पी एच सी हैं और एक सो चौदा एच सेच सी हैं सब सेंटर आट सी एच सी है जो कि एक बहुत ही भाड़ी मातरा है पदमपूर, सुईकरनपूर, केशी सिंगपूर, गज सिंगपूरा ये सब आपकी सी है पचीस दस दो जार इकीस को जब आपकी सरकार थी और आदरनी आपके सुर्गे आपके पिता जी एमेले थे वहाँ पर पचीस दस इकीस को चीहतर लाख और च्यांडवे हजार का बजट एड्मिनिस्टेटिव और फाइनेंशल जो है सेंक्शन दिया गया और जो कारिय था उसकी अवदी थी कि 31 डिसेंबर दो हजार चोईश को कम्प्लीट किया जावे इसके अंदर 30 से 50 जो है बेड्स बढ़ाने थे और टोटल जो बजट जो है आपके 2021 बाइस के अंदर आपकी सरकार ने लगबख 32 करोड रुपे आपके हॉस्पिडल्स के अंदर स्विक्रत किये थे जिसके अंदर केवल 617 लाख रुपे अभी तक खर्च हो है मैं मानिय सदेशे को आपके पिता जी उनकी हम रिस्पेक्ट करते हैं और हम आपको ये जो आपके जो बेड्स जो 30 से 50 बढ़ाए जाने हैं इसके अंदर मैंने जानकारी ली मैंने का कि क्या 20 बेड्स बढ़ाने के लिए एक मंजिल विस्तार करके हम कर सकते हैं उनका बगेरा जो कुछ है फालतू में पड़े में उनको डिस्मेंटल करके हम आपका 30 से 50 बेड्स का कारिया हम शीगर चालू करेंगे और हम इनको कम्प्ली करेंगे मेरा दूसरा पूर प्रेशन है सर मेरी विदानसवा के ब्लॉक करनपुर में टाइफेड वाइरल और बुखार से काफी बिमारी फैल चुकी है जिसे दो व्यक्तियों की मौत भी हो चुकी है तुमाँ दस पद सवी करेता है और डॉक्टर सिर्फ तीन है यही हाल पदमपुर में तो मैं आपके मादम से मंतरी जी से पूछन चाता हूं यह पद कब तक बरतिये जाएंगे पदमपूर और करेंपूर में मन्तरी जी यह प्रशन इन्होंने जो पूछा उसके दाएरे में नहीं है लेकिन आपको यह आश्वासन देना चाहता हूं कि हमां हम जो पचास हजार जो हम पद नवेंबर तक लेंगे और एज़ा मिनिस्टर मेरा सबसे भारी इस विबाग के अंदर अगर फ सबसे बारी चैलेंज और मेरी सबसे बारी जो मेरी टास्क रहेगी वो कि राजस्थान के होस्पिटल्स के अंदर रिक पद नहीं रहे इसको शिक्र करेंगी यह करिणपूर का वो सैंस्ट्री मैटरे साब जल्दी कर वज़ेना होड़ा किरी घंशाम मैनिया अध्यक्स मोद मैं आपके मैध्यम से पूछना चाओंगा के हमारे हां ने तो सर्वे हुआ है ने मुआपजा मिलाय किसानों को मेरा आपके मैध्यम से निवजने पाला और अधिक बरसा के खारण जो नुक्सान किसानों का कितना जिलेवार हुआ है और उतकी क्या संख्या है और नुक्सान का कितना मुवाबजा सरकार के द्वारा दिया गया है एक आपने लिखा है इसमें जवाब में कि SDRP के निर्देशों के अंतरगत रासी कौन से किसानों को प्राप्त करने का हखदार है तो ये कौन से क्या माप दंडे HDRIP का क्या ताथ परिये है और ये किन किसानों को इसके मैध्यम से रासी मिलेगी मानिया मंतरी जी से पूछा मानिया अधिक्समदे मानिया सद्धिस्जिन पूछा है कि SDRF के अंदर हमें आपदा प्रवन साहिता नागिरिक सुर्खषा के ओला वर्ष्टी के भारत सरकार से अलग से बारा ऐसे जो सेंटरल गौर्वर्मेंट के हैं नियम उसके अनुशार हमेरासी वित्रित की जाती है उसमें आज दिन तक पांच वर्षव में भारत सरकार से 10,314 करोड चुंबालिस लाग रुपे राज्य सरकार को प्राप्त हुए 2020, 2021, 22, 23, 24 तक तो हमने ओला वर्ष्टी से प्रवायत किसानों को वित्रित की गई कर्षी आदान परदान राशी जिल्लेवार आपको चुची दी गई है और फसल खराबा होने पर कर्षी आदान अनुदान साहिता राशी का बुगतान भूमी की गुर्वता के आदार पर नहीं किया जाता अधिक रत प्राकरती आपदाव से कास्तकार द्वारा बुई की फसलों में गिर्दावरी रिपोर्ट 33% जो खराबा होता है उसके आदार पर की जाती है और इस से अधिक अगर फसल खराबा होने पर बारत सरकार द्वारा एस्टी आरफ नाउम्स के प्रावदान अनुसार प्रावित किसानों को कर्षी आदान अनुसार बुगदान किया जाता है प्रिस्टिट बह पर सलगना है माणिया सजर से मेरा अद्धस मोदा आपके माध्ध्यम से मुंत्रीची से निवेदन है क्या सरकार इस परकार के नुक्सान और मुआफ़जे को बढ़ाने का अरादा रखती है और पाला और जो वर्षा से किसानों को नुक्सान होता है क्या उनके भी कोई माप्दन है उनको भी नुकसान का मुआपज़ा दिया जा सकता है उसके अभी खुलाचा करें जबकि बसाज से और पाले से ओड़ें से भी ज़्यादा नुकसान के सानों को होता है मानि मंत्र जी मानि अद्दिक्स पूंदे मैं आपके माद्यम से साहिता राशी देने का सव महीने के अंदर अंदर जो आविदन प्राप्त होते हैं उसके अनुसार उसको साहिता दी जाती है स总 बहोंए के बाद भी विपाग स्तर पर गुनावगून के अधार पर परिक्सेस्ट कर इसके अधार पर इसका भुख्टान क्या जाता है ने इनको बढ़ने का विचार करती है कि सरकार जैसे पहले से अब आगे दुख्सान का जो बुक्टान जाता सकती है श्री दीप्ती किरंड महिश्वरी श्री शांति धारिवाल प्रस्टी संख्या 233 यह इनका दिकार ब्राजों आप नहीं बोलेंगे मान्य मंत्री जी झाल